जय हिंद। Abhyasonlineclass के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस नए वीडियो सेशन में आपके लिए मैं लेकर के आया हूं बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट, जिसे आ, दोस्तों छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल टीईटी 2022 के लिए जिन कैंडिडेट ने फॉर्म भरा है, एग्जाम दिलाने वाले हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि हम इस वीडियो में बात करेंगे OMR को किस तरीके से भरना है, व्यापम का OMR किस तरीके से दिखता है, कहाँ पास क्या भरना है। एक बार मैं आपको दोस्तों थोड़ा सा ओवरव्यू ज़रूर देना चाहूँगा इस वीडियो में, तो वीडियो पर बने रहिए ताकि जो है आपको अच्छे से समझ आ जाए और एग्जाम हॉल में आप वो गलती ना करें जो बाकी अन्य जो कैंडिडेट कर देते हैं और बाद में उनको दिक्कत हो जाती है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं OMR सैंपल पर। तो दोस्तों हम आ चुके हैं OMR सैंपल पर। कुछ इसी प्रकार का सैंपल आप, जो OMR sheet है आपको व्यापम की ओर से देखने को मिलेगा, जिसमें ऊपर से लेकर के नीचे तक सेम हूबहू इसी तरीके का आपका OMR sheet रहेगा। साथ ही साथ इस OMR sheet के नीचे एक कार्बन शीट भी रहेगा, उसको आपको ओपन नहीं करना है। ठीक है, जैसे ऊपर में आप भरोगे सेम वैसा ही कार्बन प्रिंट आपको पीछे जो है आपको वहाँ पर आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए हम ऊपर से नीचे तक एक एक चीज़ को पहले भर लेते हैं। सबसे पहले आपको भर मिलेगा दोस्तों OMR sheet. OMR sheet में आपको क्या करना है, क्वेश्चन भरना स्टार्ट नहीं करना है, आपको आंसर शीट बाद में मिलेगा। ठीक है, आंसर शीट बाद में मिलने से पहले आपको OMR sheet दिया जाएगा। OMR sheet में आपको भरना कहाँ से है, देखिए सबसे पहले ऊपर वाले बात करते हैं। तो ऊपर में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों आपका सीरियल नंबर आंसर शीट। तो आंसर शीट आप है OMR sheet, उसका सीरियल नंबर यहाँ पर देखने को मिलेगा, वो जितने डिजिट का रहेगा वहाँ पर रहेगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सैंपल एग्जाम्पल के तौर पर वन टू थ्री इस तरीके से, तो, तो वो क्या रहेगा आपको देखने को मिलेगा। इसमें कुछ नहीं करना है आपको, वो रहेगा। आप इसी सीरियल नंबर को OMR sheet को आपको जो आंसर बुकलेट होगा उसमें भरना है। ठीक है, जो आंसर बुकलेट मिलेगा उसमें इस नंबर को वहाँ पास भरना होगा, जो ऑप्शन दिखेगा उसमें। ठीक है, और उसमें भी दोस्तों आपको एक ध्यान देना है कि उसमें भी एक आंसर शीट में भी आपको एक नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, उसको OMR sheet में भरना है। कहाँ पास भरना है मैं बताऊँगा। देखिए पहला बॉक्स आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों, नेम ऑफ द एग्जामिनेशन, तो और परीक्षा का नाम, मतलब आपको क्या करना है, इसमें परीक्षा का नाम डालना है। परीक्षा का नाम क्या डालोगे दोस्तों, cg tet भी डालोगे या फिर cg tet 2022। ठीक है, तो यहाँ पास आपको डालना होगा। अगर पेपर वन के लिए है तो पेपर वन भी लिख सकते हो, पेपर टू है तो पेपर टू भी लिख सकते हो। तो वहाँ पास जो पर्यवेक्षक हैं वह क्या बताते हैं यहाँ पास भरने के लिए, तो आप देख लीजिए, पूछ लीजिएगा एक बार, कंफर्म कर लीजिएगा कि यहाँ पास क्या भरना है। ठीक है, तो यहाँ पास आपको भरना होगा cg tet 2022। ठीक है, उसके बाद आपको देखने को मिलेगा दोस्तों डेट ऑफ एग्जाम। ठीक है, तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो मतलब जिस तारीख को एग्जाम रखा गया है वो डेट आपको क्या करना है इसमें भरना है। तो अठारह तारीख है तो क्या हो जाएगा यहाँ पास अट्ठारह वन एट, अगर नौ है तो दोस्तों नौवां महीना चल रहा है तो जीरो नाइन। ठीक है, और दो हज़ार बाईस है तो दो हज़ार बाईस, इस तरीके से आपको क्या करना है भरना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब उसके बाद नीचे क्या भरना है, आपको रोल नंबर भरना है। अनुक्रमांक आपका जितना भी अंक में है उस रोल नंबर को आप यहाँ पर भरिएगा। देखिए डब्बे, एक डब्बे में सिर्फ एक ही अंक आएगा और उसके नीचे में जितना भी आपको गोला लगाना है अंक के अकॉर्डिंग, अगर यहाँ पर डब्बे में एक भर रहे हैं तो एक में गोला लगा दीजिए, अगर दो है तो आप दो में गोला लगा दीजिए, पूरे में नहीं भरना है, ठीक है। आपको सैंपल दिख रहा होगा, उसी तरीके से ही क्या करना है, आपको भरना है। जो अंक ऊपर में भरोगे वही अंक जो है आपको नीचे में भरना है, और ऊपर का जो अंक भर रहोगे वो बिल्कुल सही सही होना चाहिए दोस्तों। admit card में आपका जो रोल नंबर अलॉट हुआ है उसी रोल नंबर को सही तरीके से भरना है। भले इधर का क्वेश्चन आंसर थोड़ा सा गलत भी हो जाएगा, भर रहे हो तो वो थोड़ी सा असावधानी हो जाती है तो हो जाती है, लेकिन आपको रोल नंबर सही सही भरना है, ठीक है। अब कंडीशन है दोस्तों, अगर क्या हो गया रोल नंबर भरते भरते गलत हो गया तो डबल OMR sheet आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिए, डबल OMR sheet नहीं मिलेगा, ठीक है। अब देखिए, अब फॉर्म भरते अकॉर्डिंग अगर आपका वन की जगह देखिए, जैसे मैं लास्ट बात कर रहा हूँ, आठ दिया है, आठ की जगह आपने सात भर दिया यहाँ पास, ठीक है, और आपके रोल नंबर में दोस्तों आ, रियल में आठ है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पास थोड़ा सा अंक ऊपर का सुधार सकते हो, नीचे का जो काला काला कर चुके हो ना वो नहीं सुधरेगा। तो यहाँ पास देखिए, यहाँ पास आठ है तो आप आठ में ही गोला लगाइएगा, ठीक है, आप सावधानी बरतिएगा। उसके बाद है उत्तर पुस्तिका। जब आपको बुकलेट मिल जाएगा, आंसर शीट है ना, जिसमें से आप क्वेश्चन पढ़ोगे, कौन सा क्वेश्चन बुकलेट, तो उस क्वेश्चन बुकलेट से दोस्तों आपको क्या करना है, उसमें अंक दिया रहेगा, वो अंक आपको क्या करना है वो भी यहाँ पर भरना है, और उसके नीचे दोस्तों आपको काला काला भी लगाना है, ठीक है, इसी तरीके से। और उसके पश्चात दोस्तों उस आपका आंसर शीट कौन सा सेट है, ए है, बी है, सी है, डी है, तो वहाँ पास आप भरेंगे। अगर ए है तो ए भरिए, बी है तो बी भरिए, सी है तो सी और डी है तो डी। उसके बाद जो सेट है उसके सामने अगर गोला लगा दिए, अगर आपका सेट सी है तो सी के सामने क्या करना है, गोला लगा देना, ठीक है। यहाँ तक आपका कंप्लीट हो जाता है। उसके पश्चात हम लोग नीचे आते हैं तो नीचे में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों एक सील बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसमें जो है आपके परीक्षा केंद्र के जो अध्यक्ष हैं, परीक्षक मतलब केंद्र केंद्राध्यक्ष, उनका सिग्नेचर रहेगा, और उसके में दोस्तों नीचे में स्कूल का सील रहेगा, जिस एग्जाम सेंटर का है उस एग्जाम सेंटर का नीचे सील रहेगा। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, वो आपके करके कार्यालय का काम है, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा दोस्तों नेम ऑफ the examinee, ठीक है, नेम ऑफ the examinee, मतलब आपको क्या करना है, यहाँ पास आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है। आपका नाम वही लिखना है जो आपका admit card में लिखा हुआ है। आप इसमें कैपिटल हो सके तो कैपिटल लिखिए, ठीक है, स्मॉल ना लिखिए, इंग्लिश में लिखिए और नाम को पूरा लिखिए, ठीक है। आपको क्या लिखना है, कैपिटल लिखेंगे तो आपको समझ भी आ जाएगा कि इसमें क्या है, ठीक है। घसेटी मार करके या फिर दम छोटा में ना लिखिए, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पास है सिग्नेचर ऑफ the examinee, मतलब कैंडिडेट का यहाँ पास क्या करना है, सिग्नेचर लेना है, मतलब आपका जो सिग्नेचर है admit card में सेम वैसा ही admit card यहाँ पास लगाना है, ठीक है। उसके बाद है नीचे है आपको देखने को मिलेगा दोस्तों name of the invigilator one, ठीक है। तो मतलब आपका पहला जो पर्यवेक्षक होगा वो यहाँ पास सिग्नेचर करे, नाम लिखेगा अपना, और यहाँ पास वो क्या करेगा, सिग्नेचर करेगा, ठीक है, फर्स्ट पाली में। उसके बाद है दोस्तों लगभग पेपर दिलाते दिलाते जब आधा से ज़्यादा समय गुजर जाएगा तो इनविज इन्विजिलेटर टू है वो यहाँ पास अपना नाम लिखेगा, उसके बाद नीचे में यहाँ पास क्या करेगा, वो अपना सिग्नेचर करेगा, ठीक है। तो यहाँ पास इस तरीके से क्या हो जाएगा, प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये सब कंप्लीट होने के पश्चात आपको देखने को मिलेगा एक साथ बार बार कोड देखने को मिलेगा। बार कोड को कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है, वो शुरू से लास्ट तक दोस्तों बार कोड जैसे का वैसा ही रहना चाहिए, ना तो आप अच्छे से सावधानी से बरतिए दोस्तों ताकि बार कोड घिसे ना, ठीक है, ना तो उसमें पेन चलना चाहिए, ना तो कोई उसमें इंक गिरना चाहिए, ना तो दोस्तों जैसे क्या होता है कि अंगूठा लगाने का भी आता है, है ना, तो उसमें अंगूठा इसमें नहीं लगाना चाहिए, स्याही भी किसी तरीके का पानी वानी भी इसमें नहीं गिराना है, ठीक है, तो धूल कुछ भी इसमें नहीं करना है। तो OMR sheet जितना आप ज़्यादा आपका सुरक्षित रहेगा उतना ज़्यादा क्या रहेगा दोस्तों आपके लिए ठीक रहेगा, ठीक है। तो देखिए आपको मिलेगा डेढ़ सौ क्वेश्चन, ठीक है, आप सभी को पता होगा, सिलेबस देख चुके होंगे सी जी टी ई टी का, ठीक है। पेपर वन की बात करें तो उसमें आपको तो मिलेगा चाइल्ड डेवलपमेंट, हिंदी, इंग्लिश, गणित, पर्यावरण। सेकंड पेपर की बात करें तो आपको मिलेगा चाइल्ड डेवलपमेंट, हिंदी, इंग्लिश। अगर आप सब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग है तो आपका एसएसटी मिलेगा और दूसरा जो है आपका साइंस और मैथ्स का तीस तीस क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। इस तरीके से साठ क्वेश्चन आपका साइंस मैथ्स का रहेगा और साठ क्वेश्चन अगर आप एसएसटी वाले हैं तो सामाजिक विज्ञान का मिलेगा। हर में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों अलग अलग चैप्टर, मतलब खंड रहेगा, सब में बटा हुआ। तो यहाँ पास आपको सॉल्व करना है, जैसे पहला क्वेश्चन है तो पहला क्वेश्चन में जो आंसर है आप उसमें क्या करना है, गोला लगाना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन मान लीजिए, चलिए इसको मैं जूम कर देता हूँ। पहला क्वेश्चन यहाँ पास आपको देखने को मिल जाता है, ये देखिए पहला क्वेश्चन आपने सॉल्व किया तो क्वेश्चन देखा आपका पहला, उसका बी ऑप्शन सही है तो आप बी में क्या लगेंगे, यहाँ पर डार्क सर्कल लगा देंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन सॉल्व किया, दूसरे में आगे आपका तीसरा सही है, है ना, सी, तो सी में क्या कर दोगे आप, डार्क सर्कल लगा देना। तो इस तरीके से क्या है OMR sheet भरने का प्रोसेस है, ठीक है। तो यहाँ पास और कोई भी डाउट है तो कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है दोस्तों, कमेंट करके आप जरूर पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट अपने मन में ना रखिए, ठीक है। वहाँ पास देखिए एक चीज़ सावधानी बरतिए, अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रहा है तो वहाँ पर जो इन्वेस्टिगेटर होगा, है ना, आपका पर्यवेक्षक होगा, उनसे दोस्तों आप जो है सलाह कर लीजिए, पूछ लीजिए ये ये मुझे समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं अगर आप नहीं पूछेंगे, डर के रहेंगे, क्योंकि आप भाई भावी शिक्षक बनने वाले हैं, तो अगर आपके मन में डर नहीं होना चाहिए भाई, वो तो है ना स्वाभाविक सी बात है, नहीं पता है तो पूछ रहे हैं भाई, उसमें क्या है, है ना। तो आप बिल्कुल डरिए मत, अपना सवाल जो है वहाँ पर्यवेक्षक से पूछ लीजिए। अगर कोई समस्या आ जाती है तो बिल्कुल आप दोस्तों आ, कहीं ना कहीं आप अपने पर्यवेक्षक से कंसल्ट कर लीजिए, ठीक है। एक बार एग्जाम हॉल में जाने के पश्चात दोस्तों आप जो है वॉशरूम जो है फ्रेश होकर के जाइए। उसके बाद है बीच में आपको बीच में छुट्टी नहीं दिया जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिए। बिना OMR sheet मतलब पेपर का कंप्लीट किए आपको पहले से जाने भी नहीं दिया जाएगा, आप पहले से कितना भी पहले आप उसे बना लिए हो, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, आपके लिए हेल्पफुल के लिए वीडियो मैं आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये OMR sheet का दोस्तों सैंपल है, तो आप मुझे बताइए कि OMR का फुल फॉर्म क्या होता है। सिंपल सा प्रश्न है, OMR का फुल फॉर्म क्या होता है। OMR का आप जब टीचर भर्ती के लिए एग्जाम दिलाएंगे तो कंप्यूटर का इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है दोस्तों, ये होता है प्रिंटर से रिलेटेड है OMR। तो OMR क्या होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है, ठीक है, जिसको हम आ, मतलब प्रकाश के ऑप्टिक्स के थ्रू क्या किया जाता है, इसको चेक किया जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर मतलब आ, आपका सेट जो है आप उसको मिलाइए, ठीक है, कौन सा है, बी है, सी है, डी है, अच्छे से, ठीक है, क्योंकि जिस सेट के अकॉर्डिंग है दोस्तों आप जो दिलाएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपका क्या होगा, चेक होगा। तो एक बार, दो बार, तीन बार आप जो सेट हैं आप उसको सही सही भरिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। और प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड करके रखा है, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी बहुत सारे लिंक दे रखा है, आप उसको ज़रूर देख लीजिए। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में है। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, Abhyasonlineclass के नाम से है। और लोगो सेम ऐसा ही है दोस्तों जो आपको इस यूट्यूब चैनल के लोगो के जैसा ही है, तो आप बिल्कुल दोस्तों उसको ज्वाइन कर लीजिए। और अभी भी टेस्ट सीरीज़ चल रहा है दोस्तों, एक पेपर के लिए आपको 99 रुपीज़ है, मात्र इतनी कम प्राइस है दोस्तों। इससे ज़्यादा तो आप कहीं और भी खर्च कर लेते हैं इडली डोसा गुपचुप खाने में, तो उससे जगह है दोस्तों एक बार टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन कर लीजिए। टेस्ट सीरीज़ किस तरीके से ज्वाइन करना है उसका वीडियो मैंने पहले ही अपलोड करके रखा है, वो आप उसको ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। अगर दोनों पेपर परचेस करते हैं मात्र वन नाइन्टी एट में आपको पूरा सब्जेक्ट मिलने वाला है दोस्तों, ठीक है। पेपर एक की बात करें दोस्तों तो आपको उसमें बीस सेट मिलने वाला है। पेपर टू की बात करें दोस्तों उसमें भी बीस सेट मिलने वाला है। अगर आप साइंस वाले हैं तो अलग से मिलेगा, और आप अगर एस एस टी वाले हैं तो फिर भी अलग से मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंपल सा है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। और कोई दोस्तों चलिए मैं नेक्स्ट वीडियो जो लाऊंगा वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो उस वीडियो का इंतजार कीजिए, सस्पेंस में है, ठीक है। चलिए मिलते हैं, take care, all the best, जय हिंद।